नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Suresh Wadhwa. आपने अभी हाल फिलहाल में एक नया NGO बनाया है, आपने एक ट्रस्ट, सोसाइटी या Section-8 कंपनी बनाई है। हो सकता है इसे आपने बनाए हुए अभी दो महीने हुए हैं, छः महीने हुए हैं, एक साल हो गया है। सबसे बड़ा सवाल जो आप अपने आप से पूछ रहे हैं और जो आपके सामने खड़ा है वो ये है कि साहब donations कहाँ से आएंगी। हम तो इस NGO बनाना बड़ा आसान है, लेकिन सबसे बड़े सवाल को हमें आसान बनाना है, हमें उससे ढूंढना है कि donation कहाँ से आएगी। जिस तरह से एक नए अनुभवहीन व्यक्ति को कोई नौकरी देने को तैयार नहीं होता, मान के चलिए इसी प्रकार से एक नए नए NGO को कोई भी संस्था, कंपनी, इंडिविजुअल donation देने के लिए भी तैयार नहीं होंगे। तो क्या किया जाए? तो आज के इस वीडियो में मैं आपके सामने दस पॉइंट रखूंगा कि साहब donations को रिसीव करने के लिए हमें क्या रास्ता तय करना है। और आप मुझे वीडियो के आखिर में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि इन दस पॉइंट्स में से सबसे बेहतर पॉइंट आपको क्या लगा। तो चलिए, हमेशा की तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो कि आपने एक trust, society, Section-8 कंपनी के तौर पर एक नया NGO बनाया है, donations कहां से लाएं इसमें। सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है, donation के चक्कर में हमें कानून से कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। आपको पहचानना होगा कि एक असली डोनर कौन है और एक फेक डोनर कौन है। फेक डोनर कहिए, मैं इसे क्रिमिनल डोनर भी कह सकता हूं। तो NGO को आपने बनाया है कानून का सम्मान करने के लिए, समाज सेवा करने के लिए। इस NGO में आप खुद किसी एक कॉन्स्पिरेसी का शिकार ना हो जाएं, ये आपको ध्यान रखना है। अगर कोई व्यक्ति आपको ऑफर करता है, पॉइंट नंबर वन, कैसे पहचाने कि कोई फेक डोनर है? आपने एक नया NGO बनाया है, कोई हमारी इनोसेंस का फायदा उठा सकता है।
तो पॉइंट क्या है, यदि कोई डोनर आपसे बात करता है कि वो आपको ग्यारह हज़ार रुपये, वो आपको इक्यावन हज़ार रुपये, वो आपको एक लाख रुपए donation देना चाहता है, और ये डोनर जो है मैं समझता हूँ स्ट्रेंजर है, तो आप मान के चलिए आप इस डोनर पे विश्वास कर सकते हैं। लेकिन इसके विपरीत यदि कोई एक स्ट्रेंजर जो सामने आने को भी तैयार नहीं है या किसी और चैनल से बात कर रहा है और आपके NGO में वो करोड़ों रुपए donation देने की बात कर रहा है, तो आपको यह मान के चलना है कि आप एक अपराध का हिस्सा बनने जा रहे हैं। ऐसी कोई donation किसी को ईमानदारी से नहीं दी जाती। इसके पीछे कोई और ही कहानी है। इस कहानी से किसी अपराध की प्रोसीड्स ऑफ क्राइम आपके NGO में आने वाली हैं, आपको ये मान के चलना है। तो प्लीज़ आप इस मनी लॉन्ड्रिंग का, इस कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा ना बने। दूसरा पॉइंट, अभी फिलहाल आपने एक NGO बनाया है। पॉइंट नंबर टू, आप अपने जीवन में 200 लोगों को जानते हैं, 500 लोगों को जानते हैं या 1000 लोगों को जानते हैं। जितने भी लोगों को आप जानते हैं, आप इनका एक डेटाबेस तैयार करें, आप इनकी एक प्रोफाइलिंग करें कि इनमें से कौन-कौन व्यक्ति आपको donation दे सकता है। या तो donation दे सकता है या आपको अपनी कंपनी में, अपने ऑर्गेनाइजेशन में, जहां भी वो आगे आपको कनेक्ट कर सकता है, वहां वो आपको खुशी से कनेक्ट करवा सकता है। तो ये जो डेटाबेस है, यही आपके NGO का, आपके NGO को जो donation चाहिए आपके आसपास ही है, सिर्फ आपको उसे पहचानना है। तो पॉइंट नंबर टू, जितने भी लोगों को आप जानते हैं उनका एक डेटाबेस तैयार कीजिए और इनसे मिलिए, इन्हें परस्यू कीजिए। ये आपको आगे अपनी कंपनी में, अपने ऑफिस में, आ, अपने ऑर्गेनाइजेशन में आगे कहाँ कहाँ कनेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है आपका ही एक जानने वाला किसी अपनी एक कंपनी में आपको सीएसआर हेड से मिलवा सकता है या अपनी कंपनी का ही कोई प्रोजेक्ट आपको दिलवा सकता है। तो ये आपको दूसरा काम करना है। पॉइंट नंबर थ्री, अभी आपका NGO एक बेबी है, इस NGO की 100% सक्सेस आपकी पर्सनल कमिटमेंट, आपकी पर्सनल गारंटी, आपकी पर्सनल इंटेग्रिटी पे डिपेंड करती है। अभी इस NGO की एज सच कोई पहचान नहीं है। NGO आप बहुत जल्दी अपने आप से कभी भी बना सकते हैं, लेकिन इस NGO को चलने में अभी थोड़ा टाइम लगेगा। तो जब तक ये NGO अपने आप से खड़ा नहीं हो जाता, इसकी 100% सक्सेस आप पर निर्भर है, आपके वर्ड्स ऑफ विजडम पर, आपके कंडक्ट पे निर्भर है। तो आपका कंडक्ट ही आपके NGO को एक रास्ता दिखाएगा, एक शेप देगा। तो आपको अपनी पर्सनल कमिटमेंट और अपनी पर्सनल इंटेग्रिटी का NGO चलाते समय बहुत ध्यान रखना है। पॉइंट नंबर चार, showcase the evidence of impact created by you. मान लीजिए एक ए नाम के व्यक्ति ने आपके NGO को दस हजार रुपए की donation दी। अब आपको ए तक इस बात को पहुंचाना है कि उसने जो दस हजार रुपए की आपको donation दी, अंततः उसका हुआ क्या, उससे किसका फायदा हुआ, उससे किसके जीवन में बदलाव आया। मान लीजिए आपने ए नाम के व्यक्ति को एक दस हज़ार रुपये की donation दी और आपने उससे वायदा किया था कि आप उसके नाम से कोई कार्य करेंगे, तो जब वो कार्य हो रहा है तो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग या उसके बाकी सारे जो भी एविडेंसेस पॉसिबल हैं वो ए को दिए जाएं, जिससे ए भविष्य में दोबारा भी आपको donation देगा और अपने आसपास के नेटवर्क के लोगों को भी आपको आपके NGO को रिकमेंड करेगा। तो ये आपको काम ज़रूर करना है। पांचवा point, thank you, thank you, thank you. आपको बार-बार अपने डोनर्स का thank you बोलना है। Thank you बोलने के लिए आप उन्हें, जिस डोनर ने भी आपको छोटे से छोटा जो भी आपको अमाउंट डोनेट किया है, उसके लिए आप बाकायदा उन्हें चिट्ठी लिखेंगे, उनका धन्यवाद करेंगे और ताकि वो इस बात को लंबे समय तक रिकॉर्ड कर सके। तो बिना thank you बोले एक NGO में जो डोनर है दोबारा आपके पास, उसे दोबारा आप मौका देंगे बार-बार उसका धन्यवाद करके, और बार-बार वो आपको और लोगों से भी कनेक्ट कर सके। नंबर छः, कंटेंट राइटर या आर्ट ऑफ कम्युनिकेशन, देखिए हुआ क्या है कि आप अगर चाहें NGO चलाने के लिए जो सबसे बड़ा मजबूत पिलर है वो है समय-समय पर अपने डोनर्स को लिखना, सरकारों को लिखना, दूसरे एनजीओज को लिखना, बड़ी-बड़ी कंपनियों को लिखना। तो आपको लिखने में मास्टरी करनी होगी। अगर आप खुद नहीं लिख सकते हैं तो एक कंटेंट राइटर इंटर्न की आप मदद लीजिए। आप ये भी नहीं कर सकते तो आप रेडीमेड प्रिंटेड लेटर छपवाइए कि साहब आप समय समय पर लोगों को जो भी आप लिखना चाहते हैं, लोगों को शुभकामनाएं भेजना चाहते हैं, donation लेटर्स आप प्री प्रिंटेड फॉर्मेट में भी आ, प्रिंट करवा के अपने पास रख सकते हैं, जिसमें थोड़ी सी आप पर्सनलाइज्ड डिटेल्स और ऐड कर देंगे हर बार, तो इसे आप भेज सकते हैं। सो समय समय पे अपने डोनर्स को लिखिए, कंपनियों को लिखिए, कुछ मुद्दों को आप उठाइए जो आपके NGO से जुड़े हैं, जिसके लिए आपके लिखने की कला और आपके बोलने की कला ही आपके NGO का सबसे बड़ा वैल्यूएबल फाउंडेशन बनेगी। पॉइंट नंबर एट, हमारी सरकार ने भी एक नया ऑनलाइन पोर्टल तैयार किया है, C S R exchange dot G O V dot I N. Ministry of corporate affair ने एक ऑनलाइन पोर्टल तैयार किया है। क्या है पोर्टल? एक तरफ donation देने वाली सी एस आर कंपनियां और एक तरफ सी एस आर donation मांगने वाले एनजीओस, इन दोनों को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है C S R exchange dot G O V dot I N पर। तो यहाँ पे क्या होगा, दोनों एक दूसरे से मिल लेंगे। आप समय समय पे दर्पण NGO पर भी सरकार के प्रोजेक्ट्स को आप रिव्यू कर सकते हैं। अभी क्या है, अगर आपको सीएसआर एक ट्रस्ट सोसाइटी Section-8 कंपनी होने के नाते अगर आपको C S R exchange dot G O V dot I N पर एक इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी के तौर पर रजिस्ट्रेशन कराना है, तो इसके लिए भी आपको कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए फॉर अंडरटेकिंग चैरिटेबल प्रोजेक्ट्स। तो वो एक्सपीरियंस अभी हमारे पास है नहीं, तो हमें फिर से बेबी स्टेप लेने हैं। कोई रेफरेंस ऐसी ढूंढनी है जहां एक कंपनी आपको बिना अनुभव के, बिना आपके पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड के, आपकी पर्सनल इंटेग्रिटी के आधार पे भी आपको सीएसआर प्रोजेक्ट्स देने के लिए हाँ बोल दे, जिसमें आपके कनेक्ट्स ही आपके काम आएंगे।
अगला पॉइंट, हमारे देश में बहुत सारे अब ऑनलाइन donation प्लेटफॉर्म्स भी हैं। आप इनमें से किसी भी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का इनके साथ एक अरेंजमेंट होता है आपका। इनके पोर्टल पर जो donation आती है उसका एक हिस्सा ये अपनी मैनेजमेंट फीस के तौर पर रख लेते हैं और बाकी हिस्सा आपको पास ऑन कर देते हैं। तो अगर आप इसे सही समझें तो आप किसी भी, मैं किसी भी donation प्लेटफॉर्म का नाम नहीं लूँगा, आप किसी भी, आप गूगल पे लिखें ऑनलाइन donation प्लेटफॉर्म्स और आपके सामने series of online donation platforms आ जाएगा। इसमें से किसी भी एक reliable credible online donation platform पर आप साइन अप कर सकते हैं और एक अरेंजमेंट तय कर सकते हैं। अगला पॉइंट, आपके पास जितने ज़्यादा रजिस्ट्रेशंस होंगे उतनी ज़्यादा आपकी क्रेडिबिलिटी होगी। लेकिन बहुत सारे रजिस्ट्रेशन एट टाइम्स समय के साथ साथ आपके पास आएंगे। अभी आपको एक नए NGO होने के नाते CSR वन registration या FCRA registration के बारे में नॉर्मली नहीं सोचना है, क्योंकि इन रजिस्ट्रेशंस को लेने के लिए आपको कम से कम तीन साल का बेयर मिनिमम एग्जिस्टेंस का और प्रायर एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। लेकिन इसके अलावा यदि आपके पास दर्पण NGO का रजिस्ट्रेशन है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के section 12AB 80G के रजिस्ट्रेशन है और कोई भी स्पेसिफिक रजिस्ट्रेशन जो आपके NGO पर किसी भी कानून के तहत अप्लाई होता है, इस प्रकार के सारे रजिस्ट्रेशंस यदि आपके पास हैं तो डोनर की, पब्लिक एट लार्ज की जो आपके प्रति जो कमिटमेंट है वो ज़्यादा बेहतर होगी। जितनी आपकी क्रेडिबिलिटी बेहतर होगी उतनी ही ज़्यादा चांसेस हैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा donations मिलने के। अगला पॉइंट, फाइनेस्ट ऑडिट रिपोर्ट। एक NGO को चलाने के लिए जो उसका कंसल्टेंट है, जो उसका चार्टर्ड अकाउंटेंट है, उसका भी एक बहुत बड़ा रोल है। बहुत सारी कंपनियां, बहुत सारे डोनर्स आपको donation देने से पहले आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को, आपकी एनुअल रिपोर्ट्स को पढ़ना चाहती हैं। वो पता लगाना चाहती हैं कि जो आपने donation ली पब्लिक एट लार्ज से पिछले सालों में या किसी भी साल में, उसका आपने किया क्या, donation का कितने परसेंट आपने खर्च किया अपने मेन ऑब्जेक्ट्स को परस्यू करने में। ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि कहीं आपने एक, मैं एग्जांपल आपके सामने रखता हूं, आपने 10 लाख रुपए donation रिसीव किए और उसमें से 60% 70% आपने सैलरीज ही बांटी हैं।
आपके यहाँ दूसरे एडमिन एक्सपेंसेस हो रहे हैं, लेकिन जो कोर एक्टिविटीज़ हैं आपकी उस पर खर्चा मामूली सा 10, 15, 20% ही किया गया है। तो ऐसी एनुअल रिपोर्ट को पढ़कर कोई आपको donation नहीं देगा। तो एक बेहतरीन प्रोफेशनल ही इसमें आपको समय समय पे गाइड कर सकता है, आपको प्रोफेशनली एडवाइस कर सकता है। आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की क्वालिटी आपके NGO का फ्यूचर डिसाइड करने वाली है, आपके donation के वॉल्यूम को, क्वांटम को डिफाइन करने वाली है। इसका बहुत ध्यान रखें। आखिरी पॉइंट, यदि आपने, यदि कल्पना कीजिए कि मैंने आपको donation दिया है ग्यारह हज़ार रुपये का आपके NGO को, तो अब आपकी ड्यूटी बनती है कि आप बिना मेरे फॉलोअप कीजिए मुझे आप donation की रसीद दें, मुझे आप बिना मांगे मेरे अपने आप इनकम टैक्स के प्रोफाइल में जो मैंने आपको donation दी है उसका फॉर्म टेन बी ई मेरे ट्वेंटी सिक्स ए एस में, मेरे ऑनलाइन इनकम टैक्स प्रोफाइल में अपने आप आ जाना चाहिए कि मैंने आपके NGO को donation दी है। इसके लिए आपका सही समय पे अपनी रिटर्न्स भरना बहुत ज़रूरी है। आपको अपने donation, अपने डोनर्स के प्रति आपको रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। आपने जिन लोगों से फंड्स कलेक्ट किए हैं उनके प्रति आपको जवाबदेह होना पड़ेगा। तो जिस व्यक्ति ने भी आपको जो भी donation दिया है, आप इसे इकतीस मई तक फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने के दो महीने के बाद, यानी कि अगली एनुअल रिटर्न ऑफ donation इकतीस मई 2023 को भरी जाएगी। तो फाइनेंशियल ईयर 2022-2023 में जिन जिन लोगों ने आपको donation दी है, बिना उनके मांगे, बिना उनके फॉलोअप किए आप उनके रिटर्न टाइम पे भरें, जिससे उनको इसका टैक्स क्रेडिट अपने आप उनके टैक्स रिटर्न में रिफ्लेक्ट होना चाहिए उनके ऑनलाइन प्रोफाइल में, तभी वो आप पर भविष्य में अगली donations के लिए या आपको रिकमेंड करने के लिए आप पे विश्वास कर पाएंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं donations पर कि एनजीओज को donation सॉलिसिट करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी हैं। और मैं फिर से एक बात कहूँगा कि कोई भी नया NGO बनते ही Donation कलेक्ट करना सचमुच में एक बहुत बड़ा संघर्ष है। ये संघर्ष जितना ज़्यादा बेहतरीन होगा, जितना ज़्यादा हार्ड होगा, सफलता उससे कई गुना बेहतर होगी। तो आपको इन बेबी स्टेप्स को ध्यान रखते हुए, इन छोटे-छोटे पॉइंट्स का ध्यान रखते हुए अपने NGOs को सस्टेन करना है, जिसमें मैं समझता हूँ ये वीडियो आपके बेहद काम आएगा। तो आपके कोई सवाल हो तो मुझे ज़रूर लिखिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ और पॉइंट्स के साथ। Thank you so much, thank you.